साथियों नमस्कार, आज मैं आपके सामने एक बेहतरीन और नया केस लेके आया हूं। आज मैं आपको इस video के द्वारा U tone iu solution जो आता है, एंटीबैक्टीरियल इंट्रायूटेराइन सॉल्यूशन, जिसमें फार्मूला होता है povidone iodine and metronidazole solution पाया जाता है। इसका हमें कौन से पशुओं में उपयोग करना चाहिए, कब उपयोग करना चाहिए और कितनी मात्रा में उपयोग करना चाहिए और कौन-कौन सी बीमारी में हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, यह सारी जानकारी आपको इस video के द्वारा मिलने वाली है। आप video को स्किप करके ना देखिए, video को पूरा देखिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिए। साथियों, इसके अंदर मैं आपको कॉम्पोजिशन बता देता हूँ। पोविडीन आयोडीन इसके अंदर पाया जाता है पाँच परसेंट और जो मेट्रोनिडाजोल लेता है यह एक परसेंट पाया जाता है। इसका प्रयोग हमें सिर्फ और सिर्फ इंट्रायूटेराइन करना है, न कि ओरली रूप से करना है। सिर्फ और सिर्फ हम इसका प्रयोग इंट्रायूटेराइन करेंगे, बच्चेदानी में इस दवाई का डालने में प्रयोग करेंगे। तो इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, यह सारी चीज़ें मैं आपको इस video के द्वारा बताने वाला हूं, तो आप video में अंत तक बने रहिए। देखिए, सबसे पहले इसका, इस दवाई का प्रयोग हम इन्फेक्शन जो हो जाता है पशुओं में, बच्चेदानी में, उसको कंट्रोल करने में प्रयोग करते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, इनफर्टिलिटी या रिपीट ब्रीडिंग के जो केस रहते हैं, इनफर्टिलिटी या जो रिपीट ब्रीडिंग बार-बार पशु रिपीट होता है, उस कंडीशन में यदि आप इस U tone iu का प्रयोग करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पशुओं में जो रिपीट ब्रीडिंग की समस्या थी वो पूरी तरीके से कंट्रोल हो जाएगी। उस कंडीशन में हमें इसको लगातार तीन से पाँच दिन तक प्रयोग करना है और इंट्रायूटेराइन बच्चेदानी में इस दवाई को डालना है। यदि रिपीट ब्रीडिंग की समस्या ज़्यादा है, बार-बार पशु रिपीट हो रहा है, तो आपको क्या करना है, पशु जब हीट में आए तो उसको एक बार प्रेग्नेंट नहीं होने देना है, उसके बाद इस दवाई का प्रयोग करना है और लगातार बच्चेदानी में इस दवाई को तीन से पाँच दिन तक डालना है। आप देखेंगे अगली बार पशु जब हीट में आए उसको आप गाभिन करवाइए, आप देखेंगे कि आपके पशु की जो, अ, रिपीट ब्रीडिंग की जो समस्या थी वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा और पशु बार-बार रिपीट हो रहा था वो भी रिपीट भी नहीं होगा और पशुओं में आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके बाद इस दवाई का प्रयोग हम जब पशुओं को pyometra हो जाए, pyometra में भी इसका बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है, तो आप इसका प्रयोग pyometra में भी तीन से पाँच दिन तक करके देखिए और इंट्रायूटेराइन करना है। आप देखेंगे कि pyometra में भी हमें बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके बाद यदि पशुओं को metritis हो जाए तो metritis में भी इसका प्रयोग हमें करना है। metritis में इस दवाई का प्रयोग हमें लगातार तीन दिन तक करना है और इंट्रायूटेराइन करना है। तीन दिन तक यदि हम इस दवाई का प्रयोग करते हैं तो metritis में भी हमें बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके बाद यदि पशुओं को इंडोमेट्राइटिस हो जाए तो इंडोमेट्राइटिस में भी आप इसका प्रयोग करेंगे। उस इंडोमेट्राइटिस में आप इसका प्रयोग तीन से पाँच दिन तक कर सकते हैं, कहीं किसी तरह का नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। और इंट्रायूटेराइन इसका प्रयोग करना है, आप देखेंगे कि इंडोमेट्राइटिस में भी इसका बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि पशु की जेर अटक जाए, रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा हो जाए, जेर अटक जाए, उसको निकालने के बाद यदि आप इसका प्रयोग करेंगे तो बच्चेदानी में कहीं किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं होगा और बच्चेदानी को पूरी क्लियर कर देगा, सफाई कर देगा और जो इन्फेक्शन होने का डर रहेगा वो भी नहीं रहेगा और बच्चेदानी को वापस उसके उसी रूप में लाने का काम भी करेगा। तो जब भी पशुओं की जेर निकलवाते हैं हम हाथ से या जेर अटक जाती है, उसके बाद यदि गिर जाती है, उसके बाद इस दवाई का प्रयोग हमें इंट्रायूटेराइन करना है और लगातार इसमें उस दवाई का साठ एम एल का प्रयोग हमें लगातार तीन से पाँच दिन तक करना है। आप देखेंगे कि पशु में जब जेर के कारण जो समस्या होती वो भी ठीक हो जाएगी और कहीं किसी तरह का इन्फेक्शन देखने को नहीं मिलेगा और पशुओं में रिपीट ब्रीडिंग की समस्या भी नहीं होगी, जेर से किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा, पशुओं का दूध भी कम नहीं होगा। इसलिए इस दवाई का प्रयोग आप रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा में करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिला है। इसके बाद हम इस पर यदि पशुओं का एबॉर्शन हो जाता है उस कंडीशन में भी हम इसका प्रयोग करेंगे और लगातार तीन से पाँच दिन तक करना है। एबॉर्शन होने के बाद हमें इसका प्रयोग करना चाहिए क्योंकि उससे पशुओं में वापस एबॉर्शन होने का डर रहता है, बार-बार एबॉर्शन होने का डर रहता है। उस कंडीशन में हमें U tone iu liquid का प्रयोग करना है। साथियों, ऐसी कंडीशन में यदि आप इसका प्रयोग कर लेते हैं तो आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आपको कहीं किसी तरह का नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। यह भी इस दवाई का फ़ायदा है और कहीं किसी तरह का इससे नुकसान भी हमें देखने को नहीं मिलता है। यदि पशुओं को प्रोलेप्स ऑफ यूट्रस या वेजाइनल प्रोलेप्स दोनों तरह की प्रॉब्लम्स होती रहती है, उस कंडीशन में पशु के ब्याने के बाद आप इस दवाई का इंट्रायूटेराइन प्रयोग करके देखिए। ब्याने के बाद यदि इसका प्रयोग करेंगे तो दूसरी बार पशुओं का यूटेराइन प्रोलेप्स और वेजाइनल प्रोलेप्स की समस्या हमें देखने को नहीं मिलेगी और किसी भी तरह का इन्फेक्शन बच्चेदानी में हो जाए उस कंडीशन में हमें इस दवाई का प्रयोग करना है, बिल्कुल इंट्रायूटेराइन प्रयोग करना है। आप देखेंगे कि आपके पशुओं में ये सारी समस्याएँ बहुत ही जल्दी कंट्रोल हो जाएगी और इन्फेक्शन होने का डर बिल्कुल भी नहीं रहेगा और पशुओं में भी कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा। और सारी लगभग लगभग U tone iu नाम से आती है और बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिला है। बच्चेदानी में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो जाए उस कंडीशन में उस कंडीशन में हमें इसका प्रयोग करना है। साथियों, कभी-कभी क्या रहता है, पशुओं की जेर अटक जाती है, कई दिनों तक जेर नहीं गिरती है, अंदर सड़ने लगती है, उसके बाद बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो जाता है। उसके बाद यदि आप इसका प्रयोग करके देखेंगे, आप देखेंगे कि आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिला है और जैसा भी इन्फेक्शन था पूरी तरीके से रिकवर कर लेगा। इसके अंदर पोविडोन आयोडीन पाया जाता है और मेट्रोनिडाजोल पाया जाता है। इन दोनों को कॉम्बिनेशन पाया जाता है, जिससे कि पशुओं में इसका बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिला है और कहीं किसी तरह का हमें साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है। आप छोटे पशुओं में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, बड़े पशुओं में भी कर सकते हैं, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिला है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है। बच्चेदानी को वापस उसके उसी रूप में लाने के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और पशुओं के ब्याने के बाद यदि जेर नहीं अटकती है उसके बाद भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपको कहीं किसी तरह का नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। साथियों, यह दवाई बहुत ही कारगर साबित हुई है, प्रैक्टिकली करके देखा है, उसके बाद ही वीडियो बना है, तो आप भी इसका प्रयोग करके ज़रूर देखें। साथियों, आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि उनको भी इसी तरह की जानकारी मिलती रहे, और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।